दोस्तों नमस्कार, मैं हूँ आर्किटेक्ट अशोक गोयल। कोई भी जब कानून बनाया जाता है, कोई भी एक्ट में संशोधन किया जाता है, तो इस बात का ख्याल रखा जाता है कि उसमें कोई एम्बिग्यूइटी ना हो, उसमें कोई विसंगतियाँ ना हो, ताकि उससे संबंधित मामलों में अदालतों को फैसला लेने में कठिनाई ना आए। लेकिन जो प्रस्तावित संशोधन हमारे सामने रखे गए हैं Architects Act के लिए, वो अपने आप में बड़े विचित्र हैं। इसमें एक जगह बात की गई है काउंसिल ऑफ आर्किटेक्चर के साथ, काउंसिल ऑफ आर्किटेक्चर के साथ इंडिया शब्द जोड़ दिया जाए। अब इंडिया पर तो पहले ही, पहले ही हंगामा मचा हुआ है कि ये शब्द इंडिया होना चाहिए या भारतीय होना चाहिए। बहरहाल ये गंभीर मुद्दा नहीं है, गंभीर मुद्दे आगे हैं जो मैं आपसे चर्चा करूँगा। इसमें बात की गई है कि अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज के साथ post graduation, post graduation courses को भी इसका शेड्यूल बनाया जाए। जब आप अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज के शेड्यूल बना रहे हैं तो डिप्लोमा आर्किटेक्चर वालों को आप क्यों भूलते जा रहे हैं? उनके लिए भी तो कोई शेड्यूल बना दीजिए। जैसे डिप्लोमा सिविल वालों को जूनियर इंजीनियर की नौकरी मिल जाती है, तो डिप्लोमा आर्किटेक्चर वालों को भी इस शेड्यूल में शामिल कीजिए, क्योंकि डिप्लोमा आर्किटेक्चर की जो education है उसके नियम कायदे आप बना रहे हैं, तो डिप्लोमा के जो रोजगार हैं उनके बारे में भी काउंसिल ऑफ आर्किटेक्चर को ही सोचना है। अब आते हैं सेक्शन 26A। इन्होंने कहा है कि हम 26A एक सेक्शन इंट्रोड्यूस करेंगे। मैं उसकी भाषा पढ़ता हूँ और उसमें आपको जो विसंगतियां हैं वो बताता हूँ, सुनिए। 26A registration of surveyors, insertion of following provision for registration of surveyors, architectural engineer licence surveyor, the council may grant license to provide limited architectural services at mid level as architectural engineer oblique licensed surveyor in a person to a person possessing qualification and experience as may be prescribed by the regulation and passed exam C. ये एग्जाम सी इनका लाइसेंस टू प्रैक्टिस वाला एग्जाम है। ये देखिए, गौर कीजिएगा, सर्विसेज एट मिड लेवल। अब मिड लेवल की आगे भी चर्चा की, हम जिक्र करते हैं। 26 ए का सबसेक्शन है 2, architectural engineer licence surveyor is granted limited licence under subsection 1 may practice architecture to such extent in such circumstances and for such period as may be prescribed by regulations. Subsection 3 है इसका, the architecture, architectural engineer oblique licensed surveyor may undertake services independently on in respect of small and medium residential and other related buildings. Other related building में कौन सी बिल्डिंग आएंगी? क्या एक छोटा सा स्कूल अदर रिलेटेड बिल्डिंग में नहीं आएगा? या छोटा सा अस्पताल स्मॉल एंड मीडियम में नहीं आएगा। बड़ा अस्पताल आप किसको बोलेंगे? एम्स को बोलेंगे। छोटा अस्पताल किसको बोलेंगे? पच्चीस बेड वाले अस्पताल को बोलेंगे। छोटा स्कूल किसको बोलेंगे? जो प्राइमरी तक का है। बड़ा स्कूल किसको बोलेंगे? इस प्रकार की एम्बिग्यूटी अगर आपने इसमें छोड़ दी, small and medium residential and other related, other related में क्या चीज़ है? सारी चीज़ अदर रिलेटेड है। इस तरीके से एक बात इन्होंने कही है कि कोई भी व्यक्ति अगर अपना प्लेस ऑफ रेजिडेंस या प्लेस ऑफ ऑफिस बदलता है या नौकरी में अपना परिवर्तन करता है तो साठ दिन में काउंसिल को सूचित करे। अब वो साठ दिन में सूचित नहीं करेगा तो वायलेशन ऑफ द एक्ट है। वायलेशन ऑफ द एक्ट है तो आप उसको पेनलाइज कर सकते हो। एक और इसमें जगह जगह बात कही गई है, कहीं ये रजिस्टर्ड आर्किटेक्ट शब्द का इस्तेमाल करते हैं, कहीं चार्टेड आर्किटेक्ट का इस्तेमाल करते हैं। अब चार्टेड आर्किटेक्ट कौन है और रजिस्टर्ड आर्किटेक्ट कौन है, ये कहीं परिभाषित नहीं किया गया। ये छोटी छोटी विसंगतियां हैं, लेकिन इसके दूरगामी असर हो सकते हैं। अब पेनल्टी की बात करते हैं। एनहांसमेंट ऑफ पेनल्टी की बात आ रही है सेक्शन 36 की। He shall be punishable with fine which may extend to 5 lakh rupees. उस पर पाँच लाख रुपए तक का जुर्माना हो सकता है। अब जुर्माना कौन करेगा? जुर्माना होगा जब मामला अदालत में जाएगा कि कोई आदमी आर्किटेक्ट टाइटल का मिसयूज कर रहा है। अभी आर्किटेक्ट टाइटल इसको किसको बोलेंगे? रजिस्टर्ड आर्किटेक्ट को बोलेंगे, चार्टेड आर्किटेक्ट को बोलेंगे, ये यही जानते हैं क्योंकि कहीं इन्होंने चार्टेड आर्किटेक्ट शब्द इस्तेमाल किया, कहीं रजिस्टर्ड आर्किटेक्ट। अब ये कह रहे हैं कि जुर्माना पाँच लाख तक एक्सटेंड किया जा सकता है, यानी न्यूनतम जुर्माना कितना है इसका कहीं जिक्र नहीं किया। अब अदालत की विजडम पे ये डिपेंड करेगा कि अदालत दोषी व्यक्ति को पाँच सौ रुपये का जुर्माना करती है, पाँच हजार रुपये का जुर्माना करती है, या रेप्रीमेंड करके, जिसको हम हिंदी बोलते हैं लताड़ पिलाकर, या चेतावनी देके उसको छोड़ देती है। तो जब आप पाँच लाख रुपए का अधिकतम जुर्माना की बात कर रहे हैं मिसयूज ऑफ टाइटल पे, तो आपको न्यूनतम जुर्माना भी उसमें परिभाषित करना होगा। जैसे अगर आप ट्रैफिक वायलेशन करते हैं, रेड लाइट जंपिंग का न्यूनतम जुर्माना तय है, पॉल्यूशन का न्यूनतम जुर्माना तय है, ड्राइविंग विदाउट लाइसेंस का न्यूनतम जुर्माना तय है। इस तरीके से जब आप वायलेशन ऑफ Architects Act की बात करते हैं, violation of misuse of title की बात करते हैं, तो आपको न्यूनतम जुर्माना भी इसमें बताना पड़ेगा, ताकि जब किसी व्यक्ति को आप Architects Act के तहत प्रोसिक्यूट करते हैं तो अदालतें बाध्य होंगी उसको न्यूनतम जुर्माना लगाने के लिए। अगर उसमें न्यूनतम जुर्माना परिभाषित नहीं है तो अदालत के विजडम पे डिपेंड करेगा कि अदालत उसे किस हद तक पेनलाइज करे। इसमें और भी इस तरह की बहुत सारी विसंगतियाँ हैं, जैसे मैंने डिप्लोमा होल्डर्स की बात की, उनके बारे में नहीं सोचा गया। इस बारे में बात की कि आप engineers और सर्वेयर्स को मिड लेवल के जो आप कह रहे हो कि वो काम कर पाएँगे, मिड लेवल की क्या परिभाषा है? क्या छोटा स्कूल मिड लेवल है, छोटा हॉस्पिटल मिड लेवल है, छोटा कोई शॉपिंग मॉल मिड लेवल है, मिड लेवल की क्या परिभाषा है? इस बात को कहीं इसमें परिभाषित नहीं किया गया। तो विसंगतियाँ आप इसमें अगर अमेंडमेंट कर रहे हो तो इतनी सारी मत छोड़िए, इसकी कुछ और चर्चा आगे करूँगा, कुछ और इनके मुख्य मुद्दों को उठाकर। शुभकामनाएं, नमस्कार।